Good evening friends, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है दिनेश और आप देख रहे हैं StudyIJ YouTube चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस अपडेट में हम बात करने वाले हैं Shrimati G R Doshi and Shrimati K M Mehta Institute of Kidney Disease and Research Centre की तरफ से निकाली गई जॉब वैकेंसीज के बारे में। I K D R C की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है, जिसमें कि वेरियस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आउट की गई हैं। ग्यारह सौ प्लस यहाँ पे वैकेंसीज रहने वाली हैं। अलग अलग इसके नोटिस निकाले गए हैं। सभी नोटिस आपके साथ में मैं डिस्कस करने वाला हूँ, क्या यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहेगी, उसके अलावा फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक वॉच करें, वीडियो इंपॉर्टेंट लगे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए। डेली ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट आपको प्रोवाइड की जाती है इस चैनल पर ऑफिशियल नोटिस के साथ में। तो बिना आपका टाइम वेस्ट किए करते हैं इस अपडेट को शुरू। बात करें यहाँ पे इनके ऑफिशियल नोटिस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Institute of Kidney Disease and Research Centre की तरफ से निकाला गया ये ऑफिशियल नोटिस है। इसके तीन चार नोटिस निकाले गए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अलग अलग नोटिस आपके साथ में मैं डिस्कस करने लगा हूँ। तो सबसे ज्यादा जो वैकेंसी रहने वाली है यहाँ पे वो स्टाफ नर्स की रहेंगी एंड बाकी अदर पोस्ट भी यहाँ पे रहने वाली हैं। तो स्टाफ नर्स का मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगा। यहाँ पे स्टाफ नर्स का जो नोटिस रहेगा इसमें पंद्रह चार दो हजार तेईस से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, सोलह पाँच दो हजार तेईस तक अप्लाई कर पाएंगे। ये इसका शेड्यूल रहेगा फॉर्म को अप्लाई करने का। आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर विजिट कर सकते हैं एंड बाकी की इन्फॉर्मेशन भी वहां से ले सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका यहाँ पे ऑफिशियल नोटिस है जो Institute of Kidney Disease and Research Centre की तरफ से निकाला गया है एंड इनका जो सिविल हॉस्पिटल है कैंपस आपका अहमदाबाद में है। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो वैकेंसीज रहेंगी सिक्स फिफ्टी पोस्ट यहाँ पे रहने वाली हैं स्टाफ नर्स की, जिसमें से एस सी के लिए forty five, one twenty six यहाँ पे एस टी के लिए, वन एटी वन यहाँ पे एस सी बी सी के लिए एंड यहाँ पे सिक्सटी नाइन जनरल के लिए, टू ट्वेंटी नाइन यहाँ पे जो रहेंगी वो जनरल की पोस्ट रहेंगी। बाकी यहाँ पे सिक्स फिफ्टी टोटल पोस्ट रखी गई हैं। यहाँ पे जो आपकी पे स्केल रहेगी वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। पे स्केल आपको नीचे मेंशन की गई है, वो आपके साथ में मैं मेंशन यहाँ पे आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पे स्केल यहाँ पे रहेगा। मैक्सिमम एज फोर्टी रहेगी। यहाँ पे जो क्लास थ्री की पोस्ट रहेंगी इसमें आप जो कैंडिडेट है वो यहाँ पे बी एस सी पास होना चाहिए नर्सिंग से, या तो मिडवाइफरी का डिप्लोमा कर रखा है तो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो ये यहाँ पे क्राइटेरिया रहेगा। बाकी यहाँ पे एज लिमिट का आपके साथ मैंने डिस्कस कर दिया है, मिनिमम एटी रहेगी, एटीन रहेगी ना, मैक्सिमम यहाँ पे फोर्टी रहेगी। बाकी का अदर क्राइटेरिया जो रहेगा examination methodology, minimum eligibility standard का, वो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे ही चेक कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो यहाँ पे रहेगी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन थाउजेंड रुपीज़ रहेगी, जो कि आपको ऑनलाइन पेमेंट करनी पड़ेगी। बाकी अदर यहाँ पे जो रहेगा वो यहाँ पे जनरल कंडीशंस आप चेकआउट कर सकते हैं। बाकी मेन मेन चीज़ें आपके साथ में मैं डिस्कस कर देता हूँ। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आप ऑनलाइन जॉब उनकी साइट पे विजिट कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अभी से आप फॉर्म को अप्लाई कर लें। सोलह पाँच दो हज़ार तेईस तक इसका रिक्रूटमेंट चलेगा।
बाकी नेक्स्ट नोटिस की बात करें तो जो नेक्स्ट पोस्ट रहेंगी वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जो आपकी पोस्ट रखी गई है वो यहाँ पे वेरियस पोस्ट के लिए class one, class two and class three की पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट रहेगा, जिसमें से चीफ अकाउंट ऑफिसर की पोस्ट रहेगी, एक पोस्ट रहेगी। अकाउंटेंट की यहाँ पे इलेवन पोस्ट रहेंगी, अकाउंट स्टोर की ऑफिसर की वन पोस्ट रहेगी, स्टोर कीपर की फाइव पोस्ट रहेंगी। डेट का क्राइटेरिया सेम रहेगा, मैं डेट आपके साथ बार बार डिस्कस नहीं करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल एटीन पोस्ट रहेंगी। यहाँ पे क्वालिफिकेशन जो रहेगी यहाँ पे यहाँ पर आप देख पाएंगे चार्टर्ड अकाउंटेंट आपकी होनी चाहिए, जो आपकी चीफ अकाउंटेंट ऑफिसर की रहेगी, या तो आपने मास्टर डिग्री कर रखी है। मिनिमम एज फोर्टी रहेगी इसमें, मैक्सिमम फोर्टी रहेगी sorry, and regular pay scale पे आपको रखा जाएगा। यहाँ पे अकाउंटेंट के लिए यहाँ पे जो वो आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए बी आपके बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, यहाँ पे थर्टी सेवन मैक्सिमम एज रहेगी। एंड स्टोर कीपर के लिए भी मास्टर डिग्री यहाँ पे मांगी गई है, फाइव ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, थर्टी सेवन मैक्सिमम एज रहेगी। बाकी स्टोर कीपर का जो रहेगा बैचलर डिग्री आपकी फार्मेसी में होनी चाहिए, सात साल में यहाँ पे जो वो आपको एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, यहाँ पे वन ईयर का एक्सपीरियंस भी आपको होना चाहिए। थर्टी फाइव मैक्सिमम एज रहेगी। पे स्केल आप देख सकते हैं, जो आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस का क्राइटेरिया रहेगा वो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर, कर सकते हैं। बाकी मिनिमम जो आपका यहाँ पे पे रहेगा एप्लीकेशन फ़ीस का वो यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ रहेगा। बाकी क्राइटेरिया सेम रहेगा फॉर्म को अप्लाई करने का। नेक्स्ट नोटिस की बात करें तो ये नेक्स्ट नोटिस जो रहेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट नोटिस की बात करें तो यहाँ पे सिक्सटी पोस्ट का ही रहेगा ये, जो ये वेरियस पोस्ट रहेंगी class two and class three की। इसमें नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की, deputy nursing superintendent, assistant nursing superintendent and senior pharmacist की रहेगी। जूनियर फार्मासिस्ट की पोस्ट सिक्सटी रहेंगी। इसमें से जो आपका पे स्केल रहेगा वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं, रेगुलर पे स्केल पे रखा जाएगा। यहाँ पे भी मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए, या तो आपने यहाँ पे मास्टर डिग्री साइंस में कर रखी है अप्लाई कर सकते हैं, बी एस सी नर्सिंग कर रखी है तो यहाँ पे सभी जो कैटेगरी के यहाँ पे आपको दिए गए हैं। असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के लिए यहाँ पे बी एस सी आपकी होनी चाहिए, साथ साथ में आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पे होना चाहिए। जैसे आपने डिप्लोमा जनरल नर्सिंग का रखा है तो यहाँ पे फाइव ईयर का क्लिनिकल एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे होना चाहिए। सीनियर फार्मासिस्ट के लिए बैचलर डिग्री आपकी मांगी गई है, उसके साथ साथ में यहाँ पे जब वो गुजराती एंड हिंदी आपको यहाँ पे लैंग्वेज आनी चाहिए। बाकी यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, इसका सेम क्राइटेरिया रहेगा फॉर्म को अप्लाई करने का एंड बाकी फीस का भी। अगर हम बात करें नेक्स्ट नोटिस की तो ये आपका जो एडवर्टाइजमेंट रहेगा वो यहाँ पे फिलिंग वेकेंट पोस्ट के लिए एडमिनिस्ट्रेशन असिस्टेंट क्लास टू की थ्री की पोस्ट रहेंगी, क्लास टू की पोस्ट रहेगी, ऑफिस सुपरिटेंडेंट की पोस्ट रहेगी। इसमें टोटल पोस्ट आपकी नाइन्टी रहेंगी एडमिनिस्ट्रेशन असिस्टेंट की। इसमें यहाँ चेकआउट कर सकते हैं। जूनियर क्लर्क, सीनियर क्लर्क की पोस्ट भी रखी गई हैं, हेड क्लर्क की पोस्ट रखी गई हैं, पर्सनल सेक्रेटरी की पोस्ट रखी गई हैं। यहाँ पे भी मैक्सिमम एज थर्टी एट रखी गई है। यहाँ पे बैचलर डिग्री आपकी मांगी गई है। बाकी यहाँ पे जो वो आपकी बैचलर डिग्री के साथ साथ में एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। तो ये सभी पोस्ट आप चेकआउट कर सकते हैं। ऑफिस सुपरिटेंडेंट के लिए यहाँ पे जो आपका रहेगा बैचलर डिग्री रहेगा। एंड बाकी यहाँ पे जो है आपका सीनियर क्लर्क के लिए भी बैचलर डिग्री मांगा गया है। जूनियर क्लर्क के लिए भी आपका यहाँ पे हायर सेकेंडरी जूनियर सेकेंडरी के लिए माना मांगा गया है। उसके अलावा आपका यहाँ पे फाइव थाउजेंड की डिस्क्रिप्शन भी आपकी मांगी गई है। ये आपको जब वो गुजराती यहाँ पे प्रेफरेंस दी गई है गुजराती को, गुजराती लैंग्वेज आपको यहाँ पे आनी चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बाकी का सेम क्राइटेरिया रहेगा यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करने का एंड यहाँ पे फीस का भी। तो ये आप देख सकते हैं। बाकी एक और इसका नोटिस है तो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं कि ऑफिशियल साइट से। काफ़ी वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं सारे नोटिस यहाँ पे डिस्कस करने लगा। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी बड़ी अपडेट है, ग्यारह सौ प्लस वैकेंसीज दी गई हैं। तो आपके साथ में मैं मैंने यहाँ पे कम से कम भी यहाँ पे सेवन हंड्रेड के करीब पोस्ट आपके साथ में डिस्कस कर दी हैं। बाकी की अदर पोस्ट हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे सभी ऑफिशियल नोटिस को। और अगर कुछ आपको पूछना हो तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। और ऐसी ही लेटेस्ट जॉब अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। डेली आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन प्रोवाइड की जाती हैं जॉब के रिगार्डिंग में। तो वीडियो इंपॉर्टेंट लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye, take care.